YouTube पे जब भी आप अपना नया चैनल क्रिएट करते हैं तो क्रिएट करने से पहले आप अपने चैनल का एक अच्छा सा नाम ज़रूर सोचते हैं और ये जो चैनल का नाम होता है यही आपकी आइडेंटिटी बन जाती है जब आप YouTube पे फेमस हो जाते हैं, यानी कि धीरे धीरे जब आपका चैनल ग्रो हो जाता है तो आप अपने चैनल के नाम से ही जाने जाते हैं। तो जब आप अपने चैनल का नाम रख रहे होते हैं तो उस टाइम कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, कुछ बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। तो ये कौन सी बातें हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है निशांत कुमार और आप देख रहे हैं सीखो computer and tech YouTube channel. तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। देखिए, सबसे पहली बात कि आप जब अपना चैनल स्टार्ट कर रहे होते हैं तो आपका चैनल जिस भी कैटेगरी में है आपको नाम भी उसी कैटेगरी से रिलेटेड रखना चाहिए, यानी कि आपके चैनल के नेम से ही लोगों को ये समझ में आ जाए कि हाँ ये जो चैनल है ये किस कैटेगरी में आता है। मान लीजिए कि आपका चैनल कुकिंग रिलेटेड है, एजुकेशन रिलेटेड है या फिर टेक रिलेटेड है या फिर किसी भी और कैटेगरी से रिलेटेड है, तो आपको अपने चैनल का नाम भी उसी तरीके से रखना होता है, ठीक है। सेकंड चीज़ कि आप जब भी अपने चैनल का नाम रखें उसको लंबा ना रखें, यानी कि ऐसा नाम रखें कि जो 2 से 3 वर्ड में समाप्त हो जाए, उससे ज़्यादा नहीं, ठीक है। क्योंकि इस तरीके का नाम अगर आप रख लेते हैं, मान लीजिए कि आपने अपने चैनल का नाम कुछ लंबा चौड़ा 2 4 5 कीवर्ड्स में रख लिया, तो जब आपके चैनल पर लोग आएंगे, विजिट करेंगे और उन वीडियोज़ को देखेंगे और मान लीजिए कि उनको आपकी वीडियोज़ पसंद है, तो वो लोगों के साथ जब बताएंगे तो उन्हें उस टाइम ये भी याद नहीं रहेगा कि इस चैनल का नाम क्या था, उनको ध्यान नहीं रहेगा। लेकिन अगर वहीं आपके चैनल का नाम थोड़ा सा छोटा है, 2-4 कीवर्ड्स में है, तो लोगों को ये चीज़ें आसान रहती हैं याद रखने में कि हाँ इस चैनल का नाम ये है। यानी कि अपने चैनल का जो भी नाम रखें सिंपल, साधारण और परफेक्ट रखें, ठीक है। क्योंकि जैसे देखिए मेरे ही चैनल का नाम है सीखो कंप्यूटर एंड टेक, ये नाम मुझे थोड़ा सा बड़ा लगता है, लेकिन मैं अगर इसको चाहूँ तो चेंज नहीं कर सकता, क्योंकि मेरे इस चैनल के नाम से, मेरे इस चैनल के कीवर्ड के नाम से एक यूट्यूब से लेकर के गूगल तक इंटरनेट पे एक डेटाबेस बन चुका है। क्योंकि यूट्यूब पे भी मेरे चैनल का कीवर्ड सीखो कंप्यूटर एंड टेक अगर सर्च करेंगे तो फर्स्ट में मेरा चैनल आएगा, और अगर आप गूगल भी करते हैं तो मेरी वीडियो जाएंगी, उसके इमेज सेक्शन में जाएंगे तो मेरे वीडियोज़ के थंबनेल वहाँ पे दिखाई देते हैं। तो ये पूरा का पूरा एक डेटाबेस बन जाता है जब आपका चैनल धीरे धीरे ग्रो होने लगता है। तो इसलिए जब भी आप अपने चैनल का नाम रखें तो उस टाइम आपको ध्यान रखना होगा कि क्या नाम रखें, कितना नाम रखें, मतलब कि कितने कीवर्ड्स यूज करें, ज़्यादा ना यूज करें, ज़्यादा टेढ़ा मेढ़ा भी ना रखें कि लोगों को बोलने में ही प्रॉब्लम हो जाए, तो उस कंडीशन में उनको आपका चैनल का नाम याद ही नहीं रहेगा। तो ऐसा कुछ नहीं करना है। जब भी आप अपने चैनल का नाम रखें उस टाइम आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है कि 2-4 कीवर्ड्स में ही अपने चैनल का नाम अच्छे तरीके से रख लें। अब नेक्स्ट जो चीज़ है वो ये है कि अगर आप चाहें तो अपने चैनल का नाम अपने खुद के नाम पर भी रख सकते हैं। आपका नाम कुछ भी है, आप अपने चैनल का नाम अपने नाम से भी रख सकते हैं, बट आपको अपने चैनल का नाम खुद के नेम पे रखने से पहले YouTube पे सर्च कर लेना है कि आपके नेम से रिलेटेड यूट्यूब पे चैनल्स अवेलेबल हैं कि नहीं। अगर मान लीजिए कि आपके नेम से रिलेटेड कोई बड़ा चैनल अवेलेबल है तब तो दिक्कत वाली बात है, लेकिन कुछ एक छोटे चैनल्स अवेलेबल हैं सेम नेम से तो कोई वहाँ पे दिक्कत वाली बात नहीं है। जब आप अपना चैनल क्रिएट कर लेंगे उसी नेम से और धीरे धीरे आपका चैनल ग्रो होने लगेगा, बड़ा होने लगेगा, तो हमेशा आपका ही चैनल रैंक करेगा जब उस नेम से चैनल को यूट्यूब पर सर्च किया जाएगा। तो आप अपने चैनल का नाम अपने नेम से भी रख सकते हैं, बट इस चीज़ को रखने से पहले एक बार यूट्यूब पर ये चीज़ें सर्च कर लीजिएगा। और नेक्स्ट सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, जब भी आप अपने YouTube channel का नाम रखने जा रहे हैं तो जो भी नाम आपने सोचा है उस नेम को पहले YouTube पे जाकर के एक दो बार सर्च करके देख लीजिए। जिस चैनल का नाम आप रखने जा रहे हैं, जो भी नेम आप रखने जा रहे हैं, उस नेम से YouTube पे ऑलरेडी और चैनल्स अवेलेबल हैं या नहीं। अगर मान लीजिए कि सेम नेम से चैनल्स अवेलेबल हैं तो अपने नेम में थोड़ा सा फेरबदल कर लीजिए, थोड़ा सा उसको चेंज कर लीजिए। यानी कि मेरे कहने का मतलब यही है कि जब भी आप नया चैनल क्रिएट करने जाएं तो अपने पास दो चार नाम पहले से ऑलरेडी लिख लें कि इनमें से ही मुझे कोई अपने चैनल का नाम रखना है, और उन सारे कीवर्ड्स को यूट्यूब पे सर्च करके देख लें कि उस नेम से पहले से चैनल अवेलेबल है कि नहीं। मान लीजिए कि उस नेम से पहले से चैनल अवेलेबल भी है बट उनका कोई आज के टाइम में कोई वैल्यू नहीं है, मतलब कि उन पर बहुत पहले ही कोई एक दो वीडियोज अपलोड हुई हैं बट अभी वो चैनल एक्टिव नहीं है, तो उस कंडीशन में आप अपने चैनल का वही नाम रख सकते हैं, दिक्कत वाली कोई भी बात नहीं है, ठीक है। और एक और चीज़ मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि आप जब अपने चैनल का नाम क्रिएट कर लेते हैं तो बार बार अपने चैनल का नाम मत चेंज कीजिए, ठीक है। क्योंकि अगर बार बार अपने चैनल का नाम चेंज करेंगे तो धीरे धीरे ये चीज़ें जब आपका चैनल मान लीजिए कि धीरे धीरे ग्रो हो रहा है और आप हमेशा उसका नेम चेंज करते रह रहे हैं, मतलब कि आपका चैनल जैसे ग्रो होता है और आपका एक डेटाबेस तैयार हो जाता है, तो आपके चैनल का नाम अगर आप गूगल पर भी सर्च करके देखेंगे तो वहाँ पर आपके चैनल से रिलेटेड डिटेल्स वहाँ पर दिखाई देंगे। बट आप अगर हमेशा नेम चेंज ही करते रहेंगे तो इस तरीके का कोई भी चीज़ नहीं होगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप अपना नया चैनल क्रिएट कर रहे हैं तो चैनल का नाम कौन सा रखना है, क्या रखना है, ये सारी चीज़ें अच्छे तरीके से उसी टाइम सोच समझ करके क्लियर कर लें, ठीक है। तो ये वीडियो आपको कैसी लगे हमें जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा, और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं इसी तरीके की किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Thanks for watching.